जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग आईटी सेक्टर का एक क्वालिटी स्टॉक जिसका नाम है kpit technology, इसके बारे में बात करेंगे। काफ़ी दिनों से इस कंपनी की share price नीचे की तरफ तेजी से धड़ाम हो रहा था, लेकिन आज से इस कंपनी के share price में एक शार्प रिकवरी देखने को मिल रही है, अर्थात कंपनी का share price तेजी से ऊपर की तरफ जा रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग यही बात करेंगे कि तेजी कहाँ तक देखने को मिल सकती है, फ्यूचर क्या है इस कंपनी का, हमें कब तक इस कंपनी में ठहरना मुनासिब होगा, हर एक चीज़ पर तसल्ली से बात होगी। तो बिना किसी भूमिका के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे जो kpit technology कंपनी है, देखिए इसको लोग kpit technology भी कहते हैं और kpit tech भी कहते हैं। नाम में कुछ नहीं रखा है, कंपनी का काम समझिए, कंपनी काम क्या करती है। कंपनी आईटी सेक्टर की क्वालिटी स्टॉक है, यह ग्लोबल स्तर पर कामकाज करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़ी हुई कंपनी है, अर्थात रोबोट वगैरह बनाने का काम करती है, साथ में सॉफ्टवेयर और डिजिटल सॉल्यूशन प्रदान करती है। अब बात करें कंपनी काम कहाँ कहाँ करती है, तो कंपनी जब मैंने शुरू में कहा ग्लोबल स्तर पर काम करती है, भारत, अमेरिका, चीन, जापान, हर एक जगह लगभग सभी बड़े देशों में कंपनी कारोबार करती है। काम समझ गए भाई। मार्केट कैप देखते हैं कंपनी का। मार्केट कैप है 15,850 करोड़, यानी कि कंपनी लार्ज कैप कंपनी है, काफ़ी बड़ी कंपनी है, काफ़ी बड़ी नहीं है मतलब फिर भी बड़ी कंपनी है। share price देखेंगे तो पाँच सौ बावन रुपये आज के दिन का, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक इसका share price है पाँच सौ बावन रुपया, अप ट्रेंड में अर्थात ऊपर की तरफ जा रहा है। कल जब मार्केट बंद हुआ था तब इस कंपनी का share price था पाँच सौ उनतालीस रुपया, गिरावट के साथ बंद हुआ था। लेकिन जैसे आज मार्केट ओपन हुआ तब इस कंपनी का share price पाँच सौ इक्यावन रुपया था, अर्थात पाँच सौ इक्यावन रुपये के साथ ही मार्केट इस कंपनी का share price जब मार्केट ओपन हुआ तो शुरू हुआ। आप इस ग्राफ में देख सकते हैं कैसे इस कंपनी का share price ऊपर की तरफ जा रहा है, करीब करीब पाँच सौ पाँच सौ बावन रुपये के आसपास तक आया है। अब बात करें अगर हाई की तो कंपनी का share price अधिकतम आठ सौ रुपये के आसपास तक आया है। यहीं तक आने के बाद लगातार गिरावट हो रहा था और गिरावट का दौर अभी कल तक जारी था, लेकिन आज से इसमें रिकवरी देखने को मिल रही है। मई 2021 में आप इस ग्राफ में देखेंगे तो मई 2021 से इसका ग्राफ उठना शुरू हुआ, अर्थात share की price ऊपर की तरफ जाना हुआ, और मई 2021 से पूरा जनवरी 2022 तक इसका ग्राफ अप ट्रेंड में रहा, अर्थात share price लगातार ऊपर जाता रहा। बीच बीच में थोड़ी बहुत गिरावट आई है, लेकिन मैक्सिमम टाइम इस कंपनी का ग्राफ ऊपर ही रहा है और डेढ़ सौ रुपया शूट कर आ गया एक आठ सौ आठ सौ एक रुपये के आसपास। यहाँ तक आने के बाद कंपनी का share price डाउन होना शुरू हुआ। अब एक चीज़ समझिए कि कंपनी का share price आखिर इतना डाउन गया क्यों। सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, कंपनी फंडामेंटली बैड नहीं है और ना ही कंपनी में कोई निगेटिव news था जिसकी वजह से कंपनी का share price 800 से पाँच सौ उनतालीस गया। यह केवल और केवल नीचे गया क्योंकि देखिए कोई भी स्टॉक जब बहुत अधिक बढ़ जाता है तो थोड़ा बहुत उसमें गिरावट होता है, स्वाभाविक है, तो इसमें भी हुआ। दूसरा, मार्केट के निगेटिव सेगमेंट की वजह से कंपनी का share price डाउन गया, ना कि कंपनी के निगेटिव सेगमेंट या कंपनी के बैड फंडामेंटल के होने की वजह से, ऐसा कुछ नहीं है। अब सवाल ये है कि देखिए ये तेजी कहाँ तक देखने को मिल सकती है हमें, तो समझिए अगर निफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ या दो सौ पचास के लेवल को पार कर जाता है तब यह तेजी इसमें अस्थायी बनी रह सकती है। लेकिन अगर निफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ या दो सौ पचास के लेवल को पार नहीं करता और फिर से डाउन चला जाता है तब यह तेजी ज़्यादा दिन तक देखने को नहीं मिलेगी। कि मान लीजिए अगर निफ्टी इस लेवल को पार नहीं करता और डाउन चला जाता है और इस कंपनी का share price भी डाउन जाता है तो कहाँ तक डाउन आ सकता है, तो आप समझेंगे कंपनी का सपोर्ट लेवल है पाँच सौ बीस रुपया।
हालांकि इसका उम्मीद बहुत कम है कि अब इसका share price नीचे की तरफ आएगा और इतना नीचे आएगा, लेकिन फिर भी मान लेते हैं पाँच सौ बीस रुपये के पास आ भी जाता है तभी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आर एस आई बत्तीस के आसपास है और आर एस आई मान लीजिए तीस के आसपास है। जब भी किसी कंपनी का आर एस आई तीस के आसपास आ जाता है तो उसका share price ऑटोमेटिक ऊपर की तरफ जाने लगता है। तो इसलिए इस बात की भी टेंशन नहीं है कि अब इसका जो share price है पाँच सौ बीस रुपये के आसपास आएगा। अब आइए हम लोग इसका फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, देखते हैं फंडामेंटली कितना स्ट्रॉन्ग है कंपनी। देखेंगे कंपनी के हाल ही में क्वार्टर थ्री की जो नतीजा आया था उसमें कंपनी का रेवेन्यू 601 करोड़ से बढ़कर 630 करोड़ हो गया है, अर्थात तीन माह में कंपनी को 30 लाख का शुद्ध मुनाफा इनकम प्राप्त हुआ है। अब बात करें पीएटी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जो टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है उसी को शुद्ध मुनाफा कहते हैं। तो ये देखेंगे क्वार्टर टू में पैंसठ करोड़ का था जो कि क्वार्टर थ्री में सत्तर करोड़ का हो गया, अर्थात तीन माह में कंपनी को पाँच करोड़ का शुद्ध मुनाफा प्राप्त हुआ है। अर्निंग पर share देखेंगे तो क्वार्टर टू में दो रुपया बयालीस पैसा था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर दो रुपया अड़सठ पैसा हो गया है। क्वार्टर थ्री के नतीजे अच्छे आए हैं, इससे लगता है कंपनी का कामकाज बेहतर चल रहा है। कंपनी के जो फंडामेंटल है उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ रिजर्व भी आप देखेंगे तो एक हज़ार चार करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व है और यह क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है, जबकि कर्जा सिर्फ दो सौ दस करोड़ का है और यह धीरे धीरे कम हो रहा है। कंपनियां व्यापार करती तो उनके ऊपर कर्जा होते हैं, वो बड़ी बात नहीं है। अच्छी बात यह है कि कर्जा धीरे धीरे कम हो रहा है। जो सभी बढ़िया कंपनी जो होते हैं वो अपना कर्जा धीरे धीरे रिड्यूस करती हैं और इसमें आप देखेंगे तो रिजर्व जो कंपनी के पास है वो भी बढ़ रहा है। इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी डिविडेंड भी देती है, साल में एक बार तो डिविडेंड देती ही देती है, किसी किसी साल यह कंपनी दो दो बार भी डिविडेंड देती है। इस बार कंपनी ने जो डिविडेंड देने की बात की है उसका रिकॉर्ड डेट रखा गया ग्यारह फरवरी, इसी ग्यारह फरवरी को कंपनी का रिकॉर्ड डेट था और इस बार कंपनी ने एक रुपया पच्चीस पैसा प्रति share के हिसाब से डिविडेंड दिया है। पिछली बार आप देखेंगे तो कंपनी इक्कीस अगस्त 2021 को डिविडेंड दी थी एक रुपया पचास पैसा, यानी कि इस बार डिविडेंड में थोड़ा सा कमी आया है, लेकिन फिर भी अच्छी बात यह है कि कंपनी डिविडेंड दे रही है। प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो आप देखेंगे प्रमोटर्स के पास चालीस पॉइंट एक एक प्रतिशत की हिस्सेदारी है, जो ठीक है। एफ आई आई वालों के पास बीस पॉइंट तीन आठ प्रतिशत की हिस्सेदारी है। एफ आई आई अर्थात फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर। अब समझिए, चूंकि कंपनी ग्लोबल स्तर पर कामकाज करती है, इसके जो प्रोडक्ट और सर्विसेज हैं विदेशों में भी जाते हैं, तो जाहिर सी बात है कि जो जो विदेशी निवेशक हैं इसके प्रति आकर्षित होंगे, तो उनका भी निवेश अच्छा खासा है इस कंपनी में। पब्लिक के पास सिर्फ तेरह पॉइंट दो सात प्रतिशत की हिस्सेदारी है। देखिए, जब किसी कंपनी में पब्लिक हिस्सेदारी कम होती है तो उसमें मैनिपुलेशन होने का या ऑपरेटर्स का गेम खेलने का चांस बहुत कम होता है। अदर्स के पास, जिसमें डी आई वाले थोड़े होते हैं और जो अदर लोग हैं उनके पास एक पॉइंट पाँच छः प्रतिशत की हिस्सेदारी है। मतलब अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है। बिजनेस मॉडल के लिहाज से बात करें तो इस कंपनी का बिजनेस मॉडल जो है फ्यूचर में काफ़ी डिमांडिंग रहने वाला है, फ्यूचर में इसका डिमांड बढ़ेगा। और कंपनी के फंडामेंटल में कोई बुराई नहीं है। अगर आप इसके बिजनेस मॉडल को देखकर लॉन्ग टर्म के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको आपके लिए ये कंपनी लंबी रेस का घोड़ा साबित होने वाली है। बाकी जो नए लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए अभी भी मौका है। कंपनी का share price कुछ ज़्यादा ऊपर नहीं गया है, आप बाई करना चाहते हैं तो बाई कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के उद्देश्य से। और जो लोग काफ़ी हाई price पर इस कंपनी के share को बाई किए थे तो उनके लिए भी चिंता का बात नहीं है, आप लॉन्ग लंबे समय तक के लिए इसमें रुके रहिए जब तक आपको प्रॉफिट नहीं होता है। उम्मीद करता हूँ आपको जवाब मिल गया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।